नमस्कार दोस्तों, मैं मीनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेके आई हूँ ये डिज़ाइन। यह है इसका फ्रंट पार्ट, आगे का हिस्सा, और ये है इसका बैक पार्ट, पीछे का हिस्सा। ये जो डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन के लिए हमें चार के मल्टीपल में फंदों की ज़रूरत होगी। दो फंदे एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और चार होंगे हमारे इसमें एच स्टिच। ये जो डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन को हम सिंगल कलर के साथ भी बुन सकते हैं और डबल कलर के साथ भी बुन सकते हैं। ये मैंने सिंगल कलर के साथ बुना है और यहाँ पे इसे मैंने डबल कलर के साथ भी बुना है। आप इसको डबल, ट्रिपल, मतलब कई बार होता है कि हमारे पास जो है थोड़ी थोड़ी ऊन बची होती है, उसके साथ भी आप ये डिज़ाइन बना सकते हो। तो अभी हम आज का जो डिज़ाइन है वो हम डालेंगे अठारह फंदों के साथ, चार के मल्टीपल में बारह फंदे, दो फंदे एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और इसमें हमारे चार होंगे एच स्टिच। तो टोटल अठारह फंदों के साथ हम अपना डिज़ाइन आज का ये डालेंगे। ये मैंने अपनी सिलाई में अठारह फंदे डाल रखे हैं और मैं अपनी बुनाई के सीधी तरफ हूँ। पहली सिलाई, पहला फंदा एच स्टिच है, बिना बुने उतारेंगे, दूसरा एच स्टिच सीधा बुनेंगे। इसके बाद जो पैटर्न के फंदे हैं उसमें से दो फंदे बुनेंगे सीधे, उनको पीछे ही रखेंगे, दो फंदे बिना बुने उतारेंगे। अब फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे बिना बुने उतारेंगे। पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बुननी है। दो फंदे सीधे बुनने हैं, दो फंदे बिना बुने उतारने हैं, दो फंदे सीधे बुनने हैं। ये दोनों हैं हमारे एच स्टिच, ये सीधे बुने जाएंगे। जब फंदे बिना बुने उतारने हैं तो ऊन हमारी पीछे ही रहेगी। उल्टी तरफ से पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दूसरा फंदा उल्टा बुनेंगे। अब ये दो जो पैटर्न के फंदे हैं, पहले दो फंदे बुने जाएंगे उल्टे ही, उल्टी तरफ है, उल्टी सिलाई है तो उल्टे फंदे बुने जाएंगे। और ये दो फंदे जो पिछली सिलाई में सीधी सिलाई में बिना बुने उतारे थे, उल्टी सिलाई में भी हमने उन फंदों को बिना बुने उतारना है। फिर दो फंदे उल्टे, एक, दो, और ये दो फंदे बिना बुने उतारेंगे, एक और ये एक, दो, दो फंदे उल्टे, दो फंदे बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, दोनों एच स्टिच, ये भी उल्टे। ये होगी हमारी पहली दो सिलाई। मतलब कि सीधी तरफ़ की और उल्टी तरफ़ की दोनों सिलाइयों में जिन फंदों को हमने बिना बुने उतारा था पहली सिलाई में, उल्टी सिलाई में भी हमने उनको बिना बुने उतारना है। अब आगे हम अपनी तीसरी सिलाई पे, तीसरी सिलाई हमने पूरी सीधी बुननी है। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद पूरी सिलाई हमने सीधी बुननी है। जो फंदे बिना बुने उतारे थे, वो फंदे भी सीधे बुनेंगे। पूरी सिलाई हमारी सीधी जाएगी। अब आगे हम अपनी चौथी सिलाई पे, चौथी सिलाई में पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, एच स्टिच है, दूसरा एच स्टिच हमने उल्टा बुनना है। अब यहाँ पे ये दो फंदे जो पैटर्न के हैं, ये दोनों एच स्टिच हैं, दो फंदे जो पैटर्न के हैं, इनको हमने उल्टा बुनना है, जहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होता है। पहले दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये दो फंदे जिनको हमने पहली और दूसरी सिलाई में बिना बुने उतारा था, अगर यहाँ से हम देखेंगे तो हमें यहाँ पे ये जो है ये जो हमारी ऊन है, यहाँ से पता चलता है कि ये दोनों फंदे हमने बिना बुने उतारे थे। तो अब चौथी सिलाई में इनको हमने सीधा बुनना है। एक और ये दो, उनको अपनी तरफ़ किया, दो फंदे उल्टे। तो अब हमारा ये पैटर्न बन जाएगा, दो फंदे उल्टे और दो सीधे। जिन फंदों को पहली और दूसरी सिलाई में हमने बिना बुने उतारा था, चौथी सिलाई में उल्टी तरफ़ से उन फंदों को हमने सीधा बुनना है और बाकी फंदे उल्टे बुने जाएँगे। तो इस तरह से चौथी सिलाई में हो जाएँगे हमारे फंदे दो उल्टे और दो सीधे, दोनों एच स्टिच, ये भी उल्टे। ये होगी हमारी चौथी सिलाई। अब आगे हम अपनी पांचवी सिलाई पे, पांचवी सिलाई वैसे ही पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं ये हो गए दो सीधे दो उल्टे, दो सीधे दो उल्टे, तो ये पूरी सिलाई इसी तरह से जाएगी। दो फंदे सीधे, ये पिछली बार सीधे बुने गए थे तो ये आ जाएँगे हमारे उल्टे, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। पूरी सिलाई हमारी इसी तरह से जाएगी। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दोनों एच स्टिच सीधे। अब आगे हम अपनी उल्टी सिलाई पे, ये जाएगी बिल्कुल चौथी सिलाई की तरह। पहला फंदा एच स्टिच बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा उल्टा बुना, दो फंदे उल्टे पैटर्न के, उसके बाद दो फंदे सीधे। मतलब कि तीसरी, चौथी, पांचवी और छठी सिलाई में हमारा पैटर्न होगा दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे।
दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दोनों एच स्टिच भी उल्टे। ये होगी हमारी छह सिलाई। अब ये छह सिलाई बुनने के बाद जब हमने दोबारा जो डिज़ाइन शुरू करना है, तब हमने अपने डिज़ाइन को अल्टरनेटली चेंज करना है। तो उसके लिए पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना। अब पिछली बार ये जो पैटर्न के फंदे थे, हमने स्टार्टिंग में उन फंदों को बुना था। तो यहाँ पे दो फंदे सीधे हैं, दो फंदे उल्टे हैं। तो इस बार हमने ये उल्टे फंदों को बुनना है। ये जो दो फंदे हैं ये बिना बुने उतरेंगे इस तरह से। ये दोनों फंदे सीधे, एक और ये दो, उनको अपनी, उनको पीछे ही रहने दिया। दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे और ये दो फंदे बिना बुने उतारेंगे। फिर दो फंदे सीधे, दो फंदे बिना बुने उतारेंगे। मतलब कि ये जो उल्टे फंदे हैं इनको हमने बुनना है जब दोबारा डिजाइन शुरू करना है, और ये जो सीधे फंदे हैं इनको हमने बिना बुने उतारना है। दो फंदे सीधे और ये दो फंदे बिना बुने उतारेंगे। एच स्टिच दोनों सीधे। तो दोबारा हमने अपना जब पैटर्न शुरू किया है तो एक सिलाई हमने डाल ली है, बाकी की पांच सिलाई बिल्कुल वैसी होंगी जिस तरह से हमने नीचे डाली हैं, तो उसी तरह से उनको बार बार दोहराएंगे। इसमें हर बार हम ये ध्यान रखेंगे जो हमारे उल्टे फंदे हैं उनको हमने सीधा बुनना है, सीधे फंदों को बिना बुने उतारना है। जब हमने ये पैटर्न डबल कलर में बुनना है तो छह सिलाई के बाद दोबारा पैटर्न जब हमने शुरू करना है तो हम ये कलर चेंज करेंगे। जो भी कलर हम बुन रहे हैं दूसरा कलर वो लगा के, दो है तीन है, जो भी कलर और लगा रहे हैं तो उसके साथ हमने दूसरा कलर लगाते हुए इसको चेंज करके तो दोबारा वो पैटर्न शुरू करना है। तो इसी तरह से ये चार, ये छह सिलाई बार बार दोहराते हुए अल्टरनेटिवली हम अपना डिजाइन पूरा करेंगे।